हेलो एवरीवन, आप सब कैसे सब अच्छे होंगे। चलिए अब स्टार्ट करते हैं हम लोग अपना जो था बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन। हम लोग बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में पार्टनरशिप पढ़ रहे थे, ठीक है, पार्टनरशिप पढ़ रहे थे, उसमें हम लोगों ने कुछ टॉपिक को कवर किया है। कहाँ तक कवर किया हम लोग ने? पार्टनरशिप जाने के कितने सारे के पार्टनरशिप होते हैं, types of partnership and partnership firm. आज हम लोग कंप्लीट करेंगे उनके राइट्स, बिकॉज जब हम लोग को पता है कि पार्टनरशिप कितने टाइप के पार्टनरशिप होते हैं और कितने टाइप के पार्टनर्स होते हैं, ये सब डिस्कस हम लोग ने कर लिया था। आज का जो हमारा डिस्कशन है वो है राइट्स, ठीक है, rights and duty of partners. कि पार्टनर्स के राइट्स क्या होने चाहिए, ड्यूटीज़ क्या होने चाहिए, ये सब आज के वीडियो में हम लोग कवर करेंगे। और भी जानेंगे कि पार्टनरशिप में रजिस्ट्रेशन कैसे किया जाता है, क्योंकि आप जब खोलिएगा पार्टनरशिप फर्म तो उसमें आपको पता होना चाहिए कि हाँ क्या किस तरह से हम लोग को रजिस्ट्रेशन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ठीक है। ये दो टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, तो आज वो हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है, आज के इस सेशन में। तो हम पहले स्टार्ट करते हैं इनके राइट्स से, राइट्स एंड ड्यूटीज़। अब हम जानेंगे हर पार्टनर्स के राइट एंड ड्यूटीज़ इक्वली होने चाहिए। क्यों होने चाहिए? जस्ट बिकॉज हम लोग ने प्रीवियसली पढ़ कर आए हैं कि पार्टनर्स के जितने भी Management में होते हैं पार्ट सबके बराबर होते हैं और उनके जो प्रॉफिट्स होते हैं, प्रॉफिट्स का जो शेयरिंग होता है वो भी इक्वल होता है। मतलब कि ओवरऑल देखा जाए कि पार्टनर्स को सबको बराबर बराबर का मतलब ये राइट्स मिलता है। तो आज हम लोग जानेंगे कि क्या सारे पार्टनर्स को राइट्स क्या-क्या हैं उन सारे को, और सभी को बराबर बराबर मिलेगा राइट्स, क्योंकि ये पार्टनरशिप बोलता है कि पार्टनर्स सभी को इक्वली दिया जाएगा जो भी इनके राइट्स हैं, ठीक है। तो पहले आता है, जैसे कि हम लोग पढ़ रहे थे कि हम लोग कौन सा पार्टनरशिप एक्ट पढ़ रहे हैं, 1932। पार्टनरशिप एक्ट 1932 में पार्टनरशिप्स के बारे में पूरे बताया गया है कि कैसे पार्टनर्स होने चाहिए, उनके राइट्स एंड ड्यूटी। तो इस एक्ट के अकॉर्डिंग हम लोग इनके राइट्स के बारे में जानेंगे कि इनके क्या-क्या राइट्स हैं, तो ये सारे राइट्स इन्हें मिलना चाहिए। फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग राइट के बारे में और उनकी ड्यूटीज़ के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो पहला जो है, सारे पार्टनर्स के कैसे राइट्स होने चाहिए। जितने भी पार्टनर्स हैं इनकी जो Management में Management में उनको हर एक पार्टनर का इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए। देखिए यहाँ पे लिखा है every partner has a right to take a part in conduct and management of the business. मतलब कि क्या बोलना चाहता है कि जो भी Management का जो भी वर्क होगा बिजनेस में, और मतलब हर एक काम जो भी Management में हो सारे पार्टनर्स को मिलना चाहिए उन, उसका राइट। ऐसा नहीं होना चाहिए कि हाँ कि एक पार्टनर है, इस पार्टनर से थोड़ा कुछ इशू चल रहा है तो इसको हम लोग बोलेंगे नहीं आपको ये काम नहीं करना है। उनका भी हक है, वो भी वो काम कर सकते हैं। तो सारे पार्टनर्स के राइट होते हैं कि वो Management में पार्ट लेंगे, कोई भी पार्टनर रोक नहीं सकता कि आप नहीं काम कर सकते हैं, ठीक है। अब दूसरा राइट क्या है, जितने भी पार्टनर्स है, every partner has a right to express their opinion in the matter is related to the firm. अब बताए कि जितने भी मैटर्स होते हैं, मीन्स जब आप बिजनेस कर रहे हैं तो कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम अराइज होगा, हर टाइम प्रॉब्लम्स आते हैं, तो बिजनेस में भी प्रॉब्लम्स आएंगे, तो उस प्रॉब्लम्स का प्रॉब्लम्स फेस करने, करने के लिए क्या करते हैं हम लोग, कुछ सॉल्यूशन निकालते हैं। ये प्रॉब्लम्स हमारे ऊपर आई है तो अब इसको सॉल्व, सॉल्व करना है, तो उसके लिए क्या होना होगा, हम लोग को कुछ उसका सॉल्यूशन निकालना होगा। तो ये बोलता है कि जितने भी फर्म से रिलेटेड जितने भी प्रॉब्लम्स या फिर इश्यूज आते हैं तो हर पार्टनर का राइट रहता है कि अपना अपना व्यू देंगे, क्योंकि जब हम दूसरे का विचार लेते हैं तभी हम लोग कुछ सॉल्यूशन पे या फिर कुछ किसी स्टेज पर आते हैं कि हाँ ये डिसीजन हमें लेना चाहिए। तो ये बोला जाता है कि सारे पार्टनर्स के जितने भी पार्टनर्स फर्म में काम कर रहे हैं सबका ओपिनियन, सब अपना ओपिनियन देगा। ऐसा कोई पार्टनर नहीं है कि हाँ नहीं देगा, कि आप उसका ओपिनियन को रोक दीजिएगा कि नहीं आप नहीं दे सकते हो। हर पार्टनर्स का राइट है, ये सभी का राइट है। ओके, अब आते हैं every partner has a right to consult before important decision. अब आता है जैसे कि जब उन्हें राइट्स मिला है, इन्हें अपना व्यू एक्सप्रेस करने का राइट मिला है, तो इसके बाद क्या हुआ कि उन्हें डिसीजन भी लेने का हक है। ये जब एक डिस्कशन हो रहा है किसी मैटर पे, बिजनेस के, बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए, किसी मैटर पे डिस्कशन हो रहा है, अब सारे पार्टनर्स जितने चार पांच पार्टनर्स फर्म में हैं वो सारे अपने व्यूज़ दे रहे हैं कि जो प्रॉब्लम्स आए हैं उन्हें किस तरह से फेस, सब लोग अपना ओपिनियन दे रहे हैं। ओपिनियन आने के बाद क्या होगा कि कुछ एक इंपॉर्टेंट डिसीजन लेंगे। तो ये भी राइट दिया गया है हर पार्टनर को कि कोई भी पार्टनर का, हर पार्टनर का डिसीजन लिया जाएगा कि क्या आप इससे एग्री करते हैं, क्या आप इससे एग्री नहीं करते, मतलब कि ओपिनियन प्लस डिसीजन वो सब सारे पार्टनर्स को मिलते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट है every partner has a right to inspect and take a copy of book of account and recording of the firm. अब ये क्यों बोल रहा है कि account, copy of account book Copy of book of account. अगर सपोज दैट एक बिजनेस में या फिर एक फर्म में क्या हो रहा है कि कुछ एक पार्टनर्स को लग रहा है कि हाँ कुछ मीन्स ट्रांजेक्शन में इधर उधर है, ठीक है, ट्रांजेक्शन समझ रहे हैं ना, जो हम लोग गुड्स लाते हैं और सेल करते हैं, मतलब परचेजिंग एंड जो सेलिंग करते हैं उसका एक जो रिकॉर्डिंग करते हैं उसको हम लोग ट्रांजेक्शन बोलते हैं। तो क्या होता है कि जो बुक में आप रिकॉर्ड कर रहे हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, बुक्स ऑफ अकाउंट बोलते हैं। तो उस बुक्स ऑफ अकाउंट का वो कॉपी भी ले सकते हैं अगर उन्हें लगेगा कि हाँ इस ट्रांजेक्शन में कुछ प्रॉब्लम्स आ रहे हैं और जो एक्यूरेटली नहीं हमें दिख रहा है, हमें सही से दिख नहीं रहा है, तो वो उसका कॉपी भी लेकर देख सकते हैं क्या वो सही है या गलत है। तो ये भी पार्टनर्स के पास राइट रहता है। ऐसा नहीं है कि जिनको दे दिया गया है मैनेजमेंट कि आप बुक्स ऑफ अकाउंट का काम कीजिएगा तो इनसे कोई मांगेगा नहीं कि हाँ आप कॉपी दीजिए, क्योंकि वो तो कुछ भी कर सकते हैं ना, कभी ट्रांजेक्शन ज़्यादा कर सकते हैं, कभी कम कर सकते हैं। तो ये हर एक पार्टनर्स का राइट रहता है कि हाँ आपको अगर कुछ लगे प्रॉब्लम्स तो आप उसका कॉपी ले सकते हैं। अगर आपको कुछ इन्फॉर्मेशंस भी लेनी है तो भी आप कॉपी ले सकते हैं। ये हमें हर जगह देखने को मिलती है, जब भी किसी फर्म में या फिर किसी भी चीज़ इंस्टीट्यूशन से रिलेटेड रहता है, जब कोई मैनेजमेंट का पार्ट होता है तो उसे हर चीज़ का राइट रहता है कि वो कोई भी चीज़ को देख सकता है, कोई भी बीच में रोक नहीं सकता कि नहीं हम आपको नहीं देंगे। तो पार्टनर्स में भी सेम होता है, पार्टनर्स अगर चाहे तो जो भी बुक्स ऑफ अकाउंट है उसको, उसका कॉपी ले सकते हैं, उसको चेक कर सकते हैं क्या जो ट्रांजेक्शन हमारे बिजनेस में हो रहा है वह सही है या गलत है। Okay, and records of the firm, firm में क्या क्या आ रहा है क्या क्या जा रहा है उन सब का भी वो ले सकते हैं, ठीक है। Next, every partner has a right to equal share in the profit. जैसे कि हम लोग जब पार्टनरशिप पढ़ना शुरू किया था तभी हम लोग ने क्या सीखा, पहला से सीखा कि पार्टनर्स जो होंगे उनकी, उनका सब बराबर होंगे, स-, जितने भी चार पांच पार्टनर सब बराबर होंगे, उनकी जो प्रॉफिट्स होंगी वो भी उनके अकॉर्डिंग होंगे, जो भी एग्रीमेंट में साइन किए होंगे कि हमारी जो प्रॉफिट है टू इज टू वन या वन, वन इज टू वन के रेशियो में बंटनी चाहिए, तो वो सारा कुछ पार्टनर्स के ऊपर डिपेंड करता है। तो बोलते हैं इनका राइट्स है, जो भी प्रॉफिट होगा और उनका जो शेयर होगा प्रॉफिट में वो सबको बराबर मिलेगा। ऐसा नहीं है कि पहले था टू इज टू वन का रेशियो में पहले दो पार्टनर्स अपने अपना प्रॉफिट बांटते थे, फिर किसी दिन प्रॉफिट ज़्यादा हो गया तो जो पार्टनर ज़्यादा काम कर रहा है तो वो बोला कि अब हमको टू इज टू वन में नहीं, हमको थ्री इज टू वन में चाहिए, तो ऐसा नहीं होगा। ये अकॉर्डिंग टू आपका जो एग्रीमेंट हुआ था उस एग्रीमेंट के अकॉर्डिंग अगर आपका टू इज टू वन है, चाहे आप फर्म में ज़्यादा काम कर रहे हो या कम काम कर रहे हो, पर जो प्रॉफिट हुआ है वो आपको उसी रेशियो में मिलेगा। इसीलिए बोला जाता है कि हर पार्टनर्स का राइट रहता है कि उसका जो शेयर ऑफ प्रॉफिट होता है वो क्या होता है, इक्वल होता है, ठीक है, ठीक है। अब आते हैं every partner has a right to receive interest on loan and advance rate of Rate of six percent per annum. मतलब कि अगर कोई पार्टनर लोन ले रहा है या फिर एडवांस ले रहा है, ठीक है, तो वो ऑब्वियस सी बात है किसी अच्छे लोग से, जैसे बैंक से लेगा, ठीक है, अगर लेगा तो उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट जो रहेगा वो कितना रहेगा, सिक्स परसेंट रहेगा। ये पूरा साफ साफ बता दिया गया है कि इनका रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या रहेगा, सिक्स परसेंट रहेगा। ओके, सेवेंथ पॉइंट क्या आता है राइट्स में? सेवेंथ पॉइंट बोलता है कि every partner has a right to, seventh में क्या बोलता है कि every partner has a right to indemnify and expense incurred a loss sustained by him, ठीक है। तो मतलब कि क्या बोलना चाहता है कि जो भी फर्म में जितने भी पार्टनर्स हैं, ठीक है, जितने भी लॉसेज आएंगे, जितने भी लॉसेज, अभी तो लॉसेज के बात हो रहा है, जितने भी लॉसेज आएंगे सारे पार्टनर्स उस सबको हैंडल करेंगे। ऐसा नहीं होगा कि जो पार्टनर है, एक पार्टनर है या दो पार्टनर है, पार्टनर दो ही होंगे, तो ऐसा नहीं है कि एक पार्टनर ज़्यादा Management में काम कर रहा है तो सारा लॉस वो बियर करेगा, नहीं, जितने भी लॉसेज हैं वो सारे दोनों में बटेंगे, उन दोनों को उस लॉस को रिकवरी करने के लिए जो करना होगा वो लोग करेंगे, ठीक है। जैसे प्रॉफिट में भी हम लोग देखा कि जब प्रॉफिट अर्न कर रहे हैं तो सारे पार्टनर्स को इक्वली बट रहे हैं, तो सिमिलरली जब प्रॉफिट बराबर का ले रहे हैं तो लॉस भी बराबर कर लेंगे। ओके, तो ये सेवन्थ पॉइंट बोल रहा है। अब जितने भी पार्टनर्स हैं उनके राइट्स जो है फर्म के एसेट्स में वो क्या होनी चाहिए, इक्वली। अगर फर्म जो है हमारा जो बिजनेस है उस बिजनेस में सपोज that इनका जो भी प्लांट्स कुछ भी जितने भी रॉ मटेरियल्स हुए, बिजनेस से रिलेटेड जितने भी सामान होते हैं, बिजनेस से रिलेटेड जितने भी सामान होते हैं उसे हम लोग क्या कहते हैं, एसेट्स बोलते हैं, ठीक है। तो जितने भी एसेट्स हैं तो राइट सबका रहेगा। भले हम लोगों ने एक बार पढ़ा था पार्टनरशिप में, अगर इन्होंने ज़्यादा पैसा मिलाया है और इस, इस पर्सन ने कम पैसा मिलाया तो ऐसा नहीं होगा कि वो एसेट्स में इसका कोई भी इन्वॉल्वमेंट नहीं होगा, इसका भी उतना ही हक रहेगा एसेट्स में जितना इस, आ, इस पर्सन का हक रहेगा। तो ये क्या बोलना चाहता है, ये राइट्स क्या बोलते हैं पार्टनरशिप में कि जितने भी पार्टनर्स फर्म में होते हैं उन सब का पूरा अधिकार होते हैं फर्म के एसेट्स पे, ठीक है। अब आता है कोई भी partner admit into a partnership firm without consult of other partner, ठीक है। नो न्यू पार्टनर, ठीक है, कोई भी नया पार्टनर इंटर या पार्ट नहीं ले सकता है, ठीक है, पार्टनरशिप फर्म में जब तक कंसल्ट ना हो दूसरे पार्टनर का। सपोज दैट यहाँ पे एक ये पार्टनर है, ये दोनों चला रहे थे अपना अपना बिजनेस चला रहे थे, आप कोई थर्ड पार्टी आया, इनका कोई फ्रेंड आया, ठीक है, इनका कोई फ्रेंड आया इस पार्टनरशिप का मेंबर बनने के लिए कि मुझे भी पार्टनरशिप करना है आप लोग के साथ, तो जब तक ये सहमति नहीं देंगे तब तक ये इंटर नहीं कर सकते। ये अपने मन से किसी को भी पार्टनरशिप में एंटर नहीं करवा सकते हैं। पार्टनरशिप बोलता है अगर कोई थर्ड पार्टी आ रहा है पार्टनरशिप में, वो तभी आ सकता है जब दोनों पार्टनर एग्री करेंगे, ठीक है। तो ये हमारा नाइन्थ पॉइंट बोलता है कोई भी नया पार्टनर नहीं आ सकता है जब तक दूसरा पार्टनर आने के लिए अपना सहमति या फिर कंसल्ट ना दिखाए, ठीक है। टेंथ पॉइंट बोलता है जितने भी पार्टनरशिप्स हैं, every partners right to retire from the firm, ठीक है, रिटायर। अब पार्टनरशिप में क्या होता है कि एक रिटायरमेंट भी होता है, अगर चार पांच पार्टनर है तो इसमें ये भी होगा कि हाँ एक पार्टनर का इतने साल तक काम किए, अब इनका रिटायरमेंट हो चाहे तो पार्टनरशिप से अब अपना अब अलग हो सकते हैं, तो वो क्या होता है उनको क्या बोलेंगे, रिटायरमेंट। तो पार्टनरशिप में कोई ज़रूरी नहीं है कि आप पूरे बाउंड है कि नहीं, पूरा जब एक पार्टनर अभी है तो आपको भी करना जरूरी है। आपका एक टाइम आएगा कि आपका एक रिटायरमेंट का समय भी आ सकता है पार्टनरशिप में, जैसा आप लोग ने एग्रीमेंट किया है कि हमारा एक रिटायरमेंट भी आएगा, इतने साल बाद हम पार्टनरशिप से चले जाएंगे। तो ये एक रिटायरमेंट का भी होता है, सारे पार्टनर को अधिकार दिया जाता है कि हाँ एक रिटायरमेंट होगा सभी पार्टनर्स का, एक टेन्योर के बाद सबका इस फॉर्म से फॉर्म से सब मतलब अलग हो जाएंगे, ठीक है, सेपरेट हो जाएंगे। तो ये थे टेन पॉइंट्स राइट्स के, ओके। तो राइट्स में हम लोग आज जाने क्या कि पार्टनरशिप में क्या-क्या राइट दिया जाता है पार्टनर्स को, और ये सारे राइट्स पार्टनर्स यूज़ भी करते हैं, उन्हें इस सब के बारे में पता होना चाहिए कि हाँ हमारे राइट्स क्या, क्योंकि हमें, हम भी, हम लोग भी एक कंट्री में रहे, हमारी भी कुछ राइट्स है, तो हम लोग अपने उस राइट्स को यूज़ करते हैं। तो सिमिलरली पार्टनरशिप एक्ट में भी राइट्स दिए गए, तो वो सारे राइट्स पार्टनर यूज़ करते हैं ताकि किसी पार्टनर्स को ऐसा ना लगे कि हमने भी पैसा मिलाया है बट उनसे कम मिलाया है तो हमें ये हक नहीं दिया जा रहा है। तो ये बोलता है पार्टनरशिप सिंपल बोलता है डजेंट मैटर कि आप कितना कैपिटल लेकर आए हैं या फिर कुछ एसेट्स लेके आए, मैटर बस ये करते हैं जब आप पार्टनर हो तो आपके राइट्स एंड ड्यूटी सबके बराबर होंगे, सब मैनेजमेंट पार्ट लेगा, जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है वो भी सबके इक्वल होंगे, ओके। अब हम लोग पढ़ेंगे ड्यूटीज़ के बारे में, ठीक है। अब इनके हक के बारे में जान गए, क्या-क्या पार्टनर्स के राइट्स होने चाहिए। अब उनकी ड्यूटीज़ के बारे में जानेंगे कि इनकी ड्यूटीज़ क्या-क्या हैं।
ओके, पहले आता है एब्सोल्यूट एंड क्वालिफाइड ड्यूटीज। ठीक है, दो टाइप ड्यूटीज को दो पार्ट में बांटा गया है, एक है एब्सोल्यूट और दूसरा क्या है क्वालिफाइड। ठीक है, अब एब्सोल्यूट ड्यूटी क्या होता है? एब्सोल्यूट ड्यूटी होता है फिक्स्ड बाय द लॉ, मतलब कि इस ड्यूटी को किसी पार्टनर्स ने नहीं फिक्स किया है, किसने फिक्स किया है? लॉ ने फिक्स, फिक्स किया है। ठीक है, मतलब ये जितने भी ड्यूटीज़ हैं ये सारे लॉ फिक्स किए हैं और लॉ के अकॉर्डिंग पार्टनर्स को वो काम करना पड़ेगा। ठीक है, अब होता है which can not be violated by the partners. जैसा मैंने बताया कि पार्टनर्स ने नहीं बनाया तो पार्टनर्स तोड़ भी नहीं सकते हैं, लॉ ने बनाया है, अगर लॉ हम लोग ब्रेक करते हैं तो ऑब्वियस सी बात है हमारे ऊपर केस चलता है। ठीक है, तो ये नेचुरल सी बात है कि जब भी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने जो भी लॉ बनाया हमारे लिए, उस लॉ को हम लोग ब्रेक करते हैं या फिर तोड़ते हैं, उस कानून को तोड़ते हैं, तो हमारे ऊपर चार्जेस होते हैं या फिर उस पर केस चलता है। तो पार्टनर्स जो एब्सोल्यूट ड्यूटीज़ है जो लॉ ने बनाया है, अगर पार्टनर्स उस लॉ को तोड़ेंगे तो उनके ऊपर क्या होगा, चार्जेस लगेंगे, जो भी चार्जेस होंगे। ठीक है, क्या है पार्टनरशिप एग्रीमेंट। ठीक है, पार्टनरशिप एग्रीमेंट जो होता है वो पार्टनर्स एक एग्रीमेंट बनाते हैं, उसके अकॉर्डिंग सारे पार्टनर्स को चलना पड़ता है और इस एग्रीमेंट को सहमति कौन देता है, लॉ देता है। सपोज दैट ये एक पेपर है, ठीक है, जिसमें लिख दिया गया है कि वन टू थ्री, ठीक है, इसमें लिखा गया है A B C D partners हैं, इनके प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो टू इस टू वन है, ठीक है, और इनकी टेन्योर इतने साल की है, उसके बाद इनकी रिटायरमेंट है। ये चला इनका एक एग्रीमेंट है, ठीक है, ये क्या एक एग्रीमेंट पेज है। अब ये लोग ने, अ, मतलब कि लॉ से परमिशन ली और अच्छा, अच्छे खासे से इस पर चलने लगे। अगर इन स-, ये जो एग्रीमेंट साइन किए उन लोगों ने सिग्नेचर भी किए होंगे कि हाँ हम इस पे ओके हैं, इस चीज़ को वॉयलेट करेंगे तो हाँ हमारे ऊपर जो लॉ जो चार्जेस लगाएँगे उस सबको हम लोग, उस चार्जेस को हम लोग एक्सेप्ट करेंगे। तो ये बोलता है कि अगर जो भी duties fixed by the law है और अगर कोई पार्टनरशिप एग्रीमेंट को तोड़ता है तो उनके ऊपर चार्जेस या फिर जो पनिशमेंट होंगे वो लगेंगे। ठीक है, एप्लीकेबल ऑन ऑल पार्टनरशिप, और ये सारे पार्टनरशिप में एप्लीकेबल है। तो ये जितने भी पार्टनर्स हैं, सारे पार्टनर्स का बात किया जा रहा है कि जितने भी पार्टनर्स हैं सारे पार्टनर्स को मस्ट एक्ट एज एन, मतलब कि उन सबको ईमानदारी से ऑनेस्टली काम करना चाहिए, किसमें, एक फर्म में। ठीक है, discharge on the, on his duty to the maximum advantage of all the partners. ठीक है, बोलते क्या है कि जितने भी पार्टनर्स हैं फर्म में काम कर रहे हैं, फर्म मीन्स बिजनेस, ठीक है, बिजनेस में काम कर रहे हैं, वो कैसे, फर्म में जो काम कर रहे हैं तो वो क्या ईमानदारी से काम करेंगे, ठीक है। ईमानदारी से काम करना मीन्स अपने काम को, अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी को जानेंगे, कुछ भी इलीगल काम नहीं करेंगे जिसके कारण कि फर्म को बंद होना पड़े, ठीक है। तो ये बोलता है कि वो काम बहुत ही ईमानदारी से करेंगे, अपने, अपना पूरा कंट्रीब्यूशन, फुल कंट्रीब्यूशन देंगे, ठीक है। और ये क्या है, सारे पार्टनर्स के ऊपर ये एप्लीकेबल है। फिर बोलता है कि the partnership must act a loyal and faithfully manner towards the each other. Means यहाँ पे एक वर्ड बोला गया है लॉयल एंड फेथफुली, ठीक है। लॉयल एंड फेथफुली मीन्स अपने पार्टनर के प्रति, ठीक है, जो इनका पार्टनर्स होंगे, दो तीन पार्टनर जितने भी क्या होंगे, लॉयल होंगे, मतलब वफादार होंगे कि हाँ उनके साथ हम बेईमानी नहीं करेंगे, फेथफुल रहेंगे, ठीक है, कि उनका विश्वास नहीं तोड़ेंगे। तो ये सब क्या है, एग्रीमेंट में लिखा हुआ है, ठीक है। किस एग्रीमेंट में, पार्टनरशिप, पार्टनरशिप एग्रीमेंट में। आप बोलते हैं every partners act within the scope of authorities, ठीक है। मीन्स दैट अथॉरिटीज़ हम लोग पढ़े थे कि पार्टनरशिप के जो भी अथॉरिटीज़ होते हैं सारे पार्टनर्स को बराबर दिया जाता है, ठीक है। उसमें कोई पार्टनर्स ये नहीं होते हैं कि हाँ उन जब Management में पार्ट ले रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है उनको जो पावर दिया जाएगा सारे पार्टनर्स को इक्वली दिए जाएँगे। तो इसमें भी यही बोलते हैं कि जो भी इनके पावर्स हैं, अथॉरिटीज़ हैं पार्टनरशिप में, वो सारे पार्टनर्स को दिए जाते हैं, ठीक है। फिर बोलता है कि जितने भी पार्टनर्स हैं, every partners, every partner is bond a share and loss of the firm equally. मतलब जितने भी प्रॉफिट कमाएँगे, जितने भी लॉसेस होंगे, वो सारे पार्टनर बराबर का हिस्सेदार होंगे। ऐसा नहीं होगा कि प्रॉफिट कमाएँगे तो हम बस प्रॉफिट ही लेंगे, लॉस हम नहीं लेंगे। पार्टनरशिप एग्रीमेंट में लिखा रहेगा कि जो भी प्रॉफिट्स है, जो भी लॉसेस है, जितने भी पार्टनर्स हैं वो सब बांटेंगे इक्वली, ठीक है। और ये हम लोग राइट्स में भी पढ़ के आए हैं कि जितने भी प्रॉफिट्स और लॉसेस है सारे पार्टनर्स इक्वली बांटेंगे। No partner can transfer and assign his interest in the firm to the other without consent. अब हम लोग ने इसको हम लोग किसमें पढ़े थे, राइट्स में पढ़े, है ना, कि कोई भी पार्टनर्स किसी दूसरे पार्टनर्स को फर्म में नहीं ला सकता है बिना किसी दूसरे पार्टनर के सहमति से। जब तक उसका पार्टनर उसको राइट्स नहीं देगा कि हाँ आप दूसरा पार्टनर्स को ला सकते, तब तक वो पर्सन नहीं ला सकता है दूसरे। मतलब कि कंसल्ट ज़रूरी है। आप जब पार्टनरशिप फर्म में काम कर रहे हो तो आपको अपने पार्टनर से पूछ कर ही करना होगा क्या हम किसी और भी मेंबर को अपने पार्टनरशिप में ऐड कर सकते हैं या नहीं। तो ये सारे चीज़ ज़रूरी है। तो हम लोग ने क्या पढ़ा, हम लोग ने ड्यूटीज़ पढ़ा, क्या क्या ड्यूटीज़ होनी चाहिए पार्टनरशिप अब आते हैं क्वालिफाइड। क्वालिफाइड ड्यूटीज क्या होते हैं? देखो हम लोग ने क्या बोला, एब्सोल्यूट ड्यूटी किसके फिक्स्ड किया गया है, लॉ, ठीक है, लॉ फिक्स्ड करता है किसको, एब्सोल्यूट ड्यूटीज को। बट ये जो क्वालिफाइड ड्यूटीज है वो क्या है, ये मॉडिफाइड, मॉडिफाइड किया गया है किसके, by the agreement of the partnership. जब आप पार्टनरशिप में एंटर किए गए हैं तो मतलब मॉडिफाई सम कुछ चेंजेस भी करना होता है, ठीक है, तो उसको बोला जाता है कि मॉडिफाइड ड्यूटीज। ये जो राइट्स रहते हैं, जो भी ये एक्ट है is given in, uh, in the act can be modified, ठीक है, चेंजेस भी हो सकते हैं इस वाले एग्रीमेंट में by the agreement of the partner enter, enter into the, मतलब जब भी आप पार्टनरशिप फर्म में आ रहे हो तो आपका एक एग्रीमेंट बना हुआ है, तो उस कुछ एग्रीमेंट में चेंजेस हो सकते हैं, ठीक है, और जो चेंजेस हो सकते हैं उसको हम लोग किस में रखते हैं, क्वालिफाइड ड्यूटीज़ में रखते हैं, और जिसको चेंजेस, जिसको चेंज नहीं करते हैं उसको किस में रखते हैं, एब्सोल्यूट ड्यूटी में रखते हैं। ओके, यो जैसे कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का ले सकते हैं, जब हमारे कुछ, हमारे क्या होता है, कुछ कॉन्स्टिट्यूशन जो होते हैं फिक्स्ड होते हैं, जो हमारे फंडामेंटल राइट्स है वो हमेशा फिक्स्ड रहते हैं, उसको कोई चेंज नहीं कर सकता। बट जो अदर राइट्स है वो क्या होता है, टाइम टू टाइम, टाइम के अकॉर्डिंग चेंज किया जाता है। तो सिमिलरली उसी की तरह ही पार्टनरशिप के ड्यूटीज़ में भी है, जो एब्सोल्यूट है वो कभी चेंज नहीं होगा, वो फिक्स्ड रहेगा। बट क्वालिफाइड ड्यूटीज़ क्या होगा, वो टाइम के अकॉर्डिंग, पार्टनर के अकॉर्डिंग उसमें कुछ मॉडिफाई, मॉडिफाई मीन्स चेंज किया जा सकता है। ओके, अब आते हैं पार्टनरशिप में सबसे इंपॉर्टेंट जो हेडिंग है पार्टनरशिप डीड, वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि पार्टनरशिप डीड क्या होता है, ठीक है। पार्टनरशिप डीड, डीड का मतलब क्या होता है, डीड का मतलब होता है डॉक्यूमेंट। डीड का मीन्स होता है डॉक्यूमेंट, मतलब किस टाइप का डॉक्यूमेंट। ये एक पार्टनरशिप में एक ये ऐसा डॉक्यूमेंट होता है कि जब अगर मैं एक पार्टनरशिप का मेंबर होने जा रही हूँ तो कुछ डॉक्यूमेंट मुझे मिलेगा, उस डॉक्यूमेंट में क्या लिखा रहेगा, उस डॉक्यूमेंट में टर्म्स एंड कंडीशंस लिखे रहेंगे, ठीक है, पूरे स्टैम्प पेपर पे क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस है, कितना प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो मिलना चाहिए आपको, ठीक है, का मीन्स जितने भी रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं जो बिजनेस के अंदर फंक्शन हो रहे हैं, आपके क्या काम होंगे, वो सारे कुछ एक डॉक्यूमेंट में लिखा रहता है। उस डॉक्यूमेंट को हम लोग क्या कहते हैं, उस डॉक्यूमेंट को हम लोग कहते हैं पार्टनरशिप डीड। ओके, तो डीड का मतलब हमेशा याद रखिएगा डॉक्यूमेंट, और वो कैसा डॉक्यूमेंट होता है, पार्टनरशिप डॉक्यूमेंट होता है। पार्टनर्स के interest, terms and conditions and rules and regulation उसमें लिखा रहता है।
चलिए देखते हैं। Partnership firm can be formed through an agreement among a two or more person, ठीक है। एग्रीमेंट हम लोग जब पार्टनरशिप स्टार्ट किए थे तभी हम लोग देखे थे कि जो पार्टनरशिप होते हैं वो क्या होते हैं, एक एग्रीमेंट होते हैं, एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग होती है। तो दो लोग के बीच में जो एग्रीमेंट होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, पार्टनरशिप कहते हैं। तो ये बोलता है कि पार्टनरशिप फर्म जब बनता है, फर्म होता है, और जब टू और मोर पर्सन मिलकर एक एग्रीमेंट करते हैं, ठीक है, एग्रीमेंट करते हैं इन इंडिया, ये इंडिया का बात हो रही है कि इंडिया में किस टाइप के हैं पार्टनरशिप है, क्योंकि हम लोग एक्ट क्या पढ़ रहे हैं, एक्ट हम लोग 1932 पढ़ रहे हैं, तो हम लोग ऑब्वियसली बात है इंडिया का ही पढ़ेंगे, इंडिया में किस टाइप की पार्टनरशिप है। This agreement may be oral in and written, मतलब कि हम लोगों ने स्टार्टिंग में पढ़ा कि जो एग्रीमेंट होगी वो किस टाइप की होगी, ऑरल होगी, वर्बली, और दूसरा क्या होगा, रिटर्न होगा, जो लिखित रहेगा कि हाँ ये दो व्यक्ति पार्टनर्स हैं, इनके यहाँ पे फर्म है, इस टाइप के वो फर्म कर रहे हैं। तो रिटर्न होगा, एक डॉक्यूमेंटल होगा, that is called a written document, written agreement, ठीक है। But it is derivable desirable have to a writing and void any misunderstanding among the partners. Starting में ही हम लोग किए थे, जो रिटर्न होते हैं उसमें अगर कभी भी दो पार्टनर्स के बीच में कुछ अराइज होता है, कुछ झगड़ा होता है, तो ये जो रिटर्न डॉक्यूमेंट होता है वो हेल्प करता है कि हाँ हम लोग के बीच में ये एग्रीमेंट हुआ था। बट ऑरल होगा तो ऐसा कुछ ऑरल में हम लोगों के पास कोई एविडेंस नहीं रहता है। तो ये बताता है कि ये जो एक डॉक्यूमेंट है पार्टनरशिप के बारे में बताया जा रहा है कि रिटर्न डॉक्यूमेंट अगर होता है तो जो मिसअंडरस्टैंडिंग होता है ये फ्यूचर में अराइज नहीं होगा, बट अगर ऑरल होगा तो ये अराइज होगा ही होगा, क्योंकि जाहिर सी बात जहाँ दो लोग रहेंगे झगड़ा तो होता ही है, चाहे कितनी भी अच्छी म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग क्यों ना हो। तो ये रिटर्न डॉक्यूमेंट हेल्प करता है। जितने भी टर्म्स रहते हैं एंड कंडीशंस रहते हैं पार्टनरशिप्स के, वो सब उस एग्रीमेंट में क्या रहते हैं, इंक्लूड रहते हैं, ठीक है। And the partnership agreement is known as the partnership deed. जो पार्टनरशिप का एग्रीमेंट होता है, जैसे कि मैं और मेरे फ्रेंड एग्रीमेंट एग्री किए हैं कि चलो एग्री किए, चलो ठीक है हम लोग एक अच्छी खासी अपनी दुकान खोलते हैं, दोनों पार्टनरशिप करके खोलेंगे, जो प्रॉफिट आएगा हम लोग बराबर बांटेंगे वन इज टू वन के रेशियो में, ठीक है। तो हम लोग ने जो एग्रीमेंट अभी जस्ट किया उसको टर्म्स एंड कंडीशंस भी रखे, ठीक है, तुम भी फर्म छोड़ के नहीं जाना, हम भी नहीं जाएंगे, जब फर्म छोड़ के जाना हो तो दोनों साथ में ही जाएंगे। तो हमारे के बीच में क्या शर्त लगी, ठीक है, कि ऐसा ऐसा नहीं होना चाहिए हमारे बीच में, ऐसा ऐसा होना चाहिए। फिर जितने भी हमारे शर्तें थी वो हम लोग ने दोनों को एग्री किया, उसके बाद हम लोग ने बिजनेस स्टार्ट किया। जो हमारे बीच, हमारे बीच के जो एग्रीमेंट थे जो टर्म्स थे एंड कंडीशंस थे उसको क्या बोलते हैं, पार्टनरशिप डीड बोलते हैं, ठीक है। अब पार्टनरशिप डीड में क्या-क्या होता है ये जानते हैं, ठीक है। पार्टनरशिप डीड में क्या-क्या लिखा रहता है। पहली बात कि पार्टनरशिप डीड एक स्टैम्प पेपर में होती है, ठीक है। उस स्टैम्प पेपर में आपका फर्म का नाम लिखा रहता है, जितने पार्टनर्स होते हैं उनका नाम लिखा रहता है, कहाँ पर आपका बिजनेस है वो लिखा रहता है, कितना आपको प्रॉफिट मिलेगा वो लिखा रहता है, हर पार्टनर्स के नाम सब, सब कुछ लिखा रहता है डे-, डिटेल में, ठीक है। तो वो जो पेपर रहता है, जो ये पेपर ऐसे रहता है, सारे स्टम्प पेपर के साथ रहता है, जितने टर्म्स एंड कंडीशन लिखे रहते हैं इन्हें पार्टनरशिप डीड कहते हैं। अब हम लोग जानेंगे कि इनके कंटेंट क्या-क्या होते हैं, क्या-क्या उस पेपर में लिखा रहता है, वो अभी हम लोग जानेंगे, ठीक है। पहले आता है कि फर्म का नाम होना चाहिए। आप जब अपना फर्म खोल रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है उस फर्म का कुछ ना कुछ तो नाम रखेंगे, ए बी सी कुछ भी रखेंगे, तो ये फर्म का कुछ नाम होना चाहिए, कहाँ पर वो है उसका एड्रेस भी लिखा होना चाहिए उस डॉक्यूमेंट में। कौन सा डॉक्यूमेंट में? पार्टनरशिप डीड वाले डॉक्यूमेंट में। फिर क्या है, name and address of the partners, partners के नाम होने चाहिए, उनके एड्रेस भी होने चाहिए कि हाँ वो कहाँ से हैं, क्या उनके ना, नाम क्या है उनका, पूरा सब कुछ डिटेल में होना चाहिए पार्टनर्स के बारे में, और किस टाइप का बिजनेस कर रहे हैं वो भी मेंशन होना चाहिए उस डॉक्यूमेंट में, ठीक है। फोर्थ पॉइंट देखते हैं। फोर्थ बोल रहे हैं ड्यूरेशन ऑफ द फर्म, ठीक है। अब होता है कि पार्टनरशिप आपने कब स्टार्ट किया, उसका एक ड्यूरेशन, मतलब उसका ड्यूरेशन होना चाहिए कि आपने कब पार्टनरशिप स्टार्ट किया और कब तक आप ख़त्म करना चाहते हैं। कुछ तो लिखना होगा ही कि हम लोग इतने साल बाद पार्टनरशिप ख़त्म कर देंगे, या फिर हम लोग का जब तक चलेगा तभी तक चलाएगा, मतलब कुछ ड्यूरेशन होना चाहिए, ठीक है। कितने पार्टनर्स कैपिटल लेकर आ रहे हैं, दो पार्टनर से कितने कितने पैसे लेकर आ रहे हैं फर्म में बिजनेस में डालने के लिए, वो भी मेंशन होना चाहिए, ठीक है। इंटरेस्ट क्या क्या है कैपिटल के, मतलब कि कैपिटल उन लगा रहे हैं तो उनको भी कुछ मिलना चाहिए बेनिफिट्स, तो वो सारे चीज़ मेंशन होंगे कहाँ पे, पार्टनरशिप डीड में, ठीक है। अब उनके जो ड्राइंग्स होते हैं, ड्राइंग्स एंड इंटरेस्ट, ये सारे चीज़ भी मेंशन होंगे किसमें, पार्टनरशिप डीड में। अब आते हैं डिवीज़न ऑफ प्रॉफिट। अब प्रॉफिट का डिवीज़न कैसे हो रहा है, प्रॉफिट का डिवीज़न बराबर बट रहा है या फिर टू इज टू वन के रेशियो में बट रहा है या थ्री इज टू वन के रेशियो में बट रहा है। मीन्स जितने भी डिवाइड करके आप लोग एग्रीमेंट में जैसा आप लोग लिखेंगे कि हमारी प्रॉफिट जो होगी वो दो इक्वली बटेगी या फिर two is to one, three is to one, whatever, ठीक है, जो भी रेशियो आपने माना है वो रेशियो, ठीक है, तो वो डिवीज़न भी लिखा रहेगा पार्टनरशिप डीड में।
अब आता है पार्टनर सैलरी एंड कमीशन, ठीक है। पार्टनर का सैलरी होना चाहिए कि उनको पर मंथली कितना सैलरी मिल रहा है। कमीशन होता है जब आप किसी को हायर कर रहे हैं तो उस पर उस किसी मैनेजर को ही हायर कर रहे हैं तो उसको भी कुछ आप दे रहे हैं, कुछ ना कुछ कमीशन तो देंगे ही। अगर आप अपने अंडर में किसी को काम करवा रहे हैं तो आप उसको कुछ ना कुछ तो कंपनसेट करेंगे, ठीक है। तो आप कैसे कंपन कमीशंस दे रहे हैं, कैसे सैलरी दे रहे हैं, वो भी मेंशन करना होगा, ठीक है। राइट्स एंड ड्यूटीज़ पार्टनर्स के क्या क्या हैं वो भी मेंशन करना पड़ेगा कि आपके फर्म में क्या कैसे कैसे राइट्स दिए जा रहे हैं, क्या क्या राइट्स है वो सारे, मतलब ये सारे कुछ देखने के बाद ही एक पार्टनर किसी पार्टनरशिप फर्म में आएगा कि हाँ ये सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं इस पार्टनरशिप फर्म में, क्या मुझे जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। तो ये एक रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं एक फर्म का, ठीक है। रूल्स एंड रेगुलेशन हम लोग हर जगह देखते हैं, हर जगह फिल करना पड़ता है, ठीक है। जब आप एडमिशन लेने जाते हो या फिर किसी यूनिवर्सिटी में किसी यूनिवर्सिटी में आप एडमिशन लेने जाते हो तो आपको ना एक फॉर्म मिलता है जिसमें कि कुछ यूनिवर्सिटी के कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस लिखे रहते हैं। तो उसको आपको अगर आप उसका वॉयलेशन करते हैं तो उस पर आपको क्या होता है, पनिशमेंट मिलती है। तो सिमिलरली ये भी जो डीड है, जो ये डॉक्यूमेंट है पार्टनरशिप का, ये भी एक रूल्स एंड रेगुलेशन से भरा हुआ रहता है कि इसका कोई वॉयलेशन ना करे, सब कुछ लिखित रहता है, ठीक है। अब आता है रिटायरमेंट का। रिटायरमेंट का भी एक डेट फिक्स होता है कि कब एक पार्टनर को रिटायरमेंट मिलेगा, ठीक है। तो वो डेट भी लिखा रहना चाहिए। फिर अगर किसी पार्टनर का डेथ हो जाता है तब कैसे पार्टनरशिप चलेगी, वो भी सब कुछ मेंशन रहता है कि इसमें पार्टनरशिप डीड में, ठीक है। अब आते हैं वैल्यूएशन ऑफ गुडविल। गुडविल का मतलब क्या होता है? गुडविल, गुडविल का मतलब होता है कि सपोज दैट कोई एक ब्रांड है, ठीक है, मतलब कि अगर हम लोग लेते हैं रिलायंस इंडस्ट्री लेते हैं, ठीक है, रिलायंस, रिलायंस अपने में क्या है, एक बड़ा नाम है। तो अगर कोई भी पार्टनर रिलायंस का नाम लेके चला रहा है, ठीक है, <clears throat> तो क्या है उसका गुडविल है। किसी का भी जो भी रेपुटेशन होती है किसी भी कंपनी का, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, गुडविल बोलते हैं। रेपुटेशन को क्या बोलते हैं, गुडविल बोलते हैं, ठीक है। इतना याद रखिए। अगर कोई बिजनेस या कोई फर्म अपना अपना नाम दे रही है, अपना बिजनेस का नाम किसी पार्टनर को दे रही है, तो क्या दे रही है, गुडविल दे रही है, मतलब कि अपना अपने बिजनेस का नाम दे रही है। तो वो बिजनेस का नाम दे रही है तो फ्री में नहीं देगी ना, इतना बड़ा जब नाम है तो फ्री में तो नहीं देगी, उसके लिए वो कुछ पैसा लेगी, बोलेगी कि हम आपको जब अपने बिजनेस का नाम दे रहे हैं, मेरा बिजनेस एक बहुत ही जाना माना बिजनेस है जिसको सभी लोग जानते हैं, तो आप हमें कुछ दीजिए, तो उसके बदले में कुछ देना पड़ता है, पैसा देना पड़ता है।
जो लेते हैं गुडविल, ठीक है, उसी को बोलते हैं वैल्यूएशन। कि आप किसी का गुडविल अगर ले रहे हैं तो क्या होगा, तो उसका वैल्यूएशन, उनके, उनके नाम का भी आपको पैसा देना पड़ेगा, तो वैल्यूएशन होता है। Revaluation of assets and liabilities, मतलब एसेट्स एंड लाइबिलिटीज़ के भी रिवैल्यूएट करना पड़ता है, चेक करना पड़ता है कि कैसे हैं, ठीक है। एडमिशन के टाइम, रिटायरमेंट के टाइम एंड डेथ के टाइम, ये सब आपको देखना पड़ता है। क्या देखना पड़ता है? एसेट्स एंड लाइबिलिटीज़ देखना पड़ता है बिजनेस के, ठीक है। अब आते हैं अकाउंट्स, ऑडिट, ये सारे कुछ लिखे रहते हैं किसमें, पार्टनरशिप डीड में, कि कैसे अकाउंट से क्या ऑडिट हुआ है, ये सारे कुछ मेंशन रहता है। एंड डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप, अब डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप क्या है? डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप होता है कि कैसे पार्टनर्स मीन्स पार्टनरशिप फर्म खत्म होती है। अभी तक हम लोग जो पढ़ते आए हैं पार्टनर्स के बारे में पढ़े, उनके राइट्स, ड्यूटीज़ एंड उनके डॉक्यूमेंट के बारे में कि कैसे एग्रीमेंट करेंगे तब जाके वो साइन करेंगे दैट ये पर्सन पार्टनरशिप है। अब हम लोग उसके बाद जो टॉपिक पढ़ेंगे वो क्या करेंगे, डिसोल्यूशन। डिसोल्यूशन पहले क्या, रजिस्ट्रेशन पढ़ेंगे। तो ये होता है डिसोल्यूशन का मतलब सिंपली होता है कि आप कैसे आप पार्टनरशिप फर्म को ख़त्म कर रहे हैं, उसका भी प्रोसीजर हम लोग अभी आगे पढ़ेंगे, ठीक है। फिर ये कुछ क्लॉज रहते हैं जो डिस्प्यूट्स होंगे तो डिस्प्यूट्स को कैसे हैंडल किया जाएगा, बिकॉज जब लड़ाई होती है तो हम लोग प्रिडिक्ट करके चलते हैं जब लड़ाई होगी तो ये रूल्स रखें, क्योंकि देखिए जब अगर हम इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का लेके चले तो उसमें जब भी अगर किसी को पनिशमेंट देनी होती है तो वो लिखा रहता है कि जो ये ऐसे क्राइम करेंगे इनको ये सज़ा मिलेगी। तो पार्टनरशिप में भी होता है कि अगर कोई झगड़ा हो रहा है किसी दो पार्टनर्स के बीच तो कुछ सॉल्यूशन भी लिखा रहेगा कि इनके लिए ये सॉल्यूशन सही है। तो ये क्या होता है, डिस्प्यूट्स को कम करने के लिए भी लिखा, क्लॉज लिखा रहता है। अब हम लोग पढ़ेंगे रजिस्ट्रेशन, रजिस्ट्रेशन ऑफ पार्टनरशिप। अभी हम लोग ने क्या देखा कि पार्टनरशिप डीड क्या है, डॉक्यूमेंट जब हमें पता, जब हमें एग्रीमेंट, जब दो पार्टनर मिलके बोलेंगे ये हमारी एग्रीमेंट है, अब हम इस जब दोनों पार्टनर एग्री करेंगे तो उस एग्रीमेंट में साइन कर देंगे। उसके बाद उन्हें क्या होगा कि फर्दर क्या आगे क्या करना होगा, रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा। अब रजिस्ट्रेशन करवाना वो ऑप्शनल है, आपका रजिस्ट्रेशन अगर आप करवाना चाहेंगे तो आप करवा सकते हैं, नहीं तो कोई ज़रूरी नहीं कि रजिस्ट्रेशन कंपलसरी है। पार्टनरशिप में रजिस्ट्रेशन कंपलसरी नहीं है, ठीक है। जैसे कि पार्टनरशिप एग्रीमेंट दो टाइप के होते हैं, ऑरल या रिटर्न। रिटर्न होगा तो रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा, अगर रिटर्न नहीं होगा तो, तो भी कोई दिक्कत नहीं है, मतलब वो पार्टनरशिप बस ऑप्शनल है, ठीक है, जैसा आप चाहिएगा रजिस्ट्रेशन। अगर चलिए हम लोग देखते हैं कि जो पार्टनर रजिस्ट्रेशन करवाना चाहेंगे पार्टनरशिप में तो उनका क्या प्रोसीजर है वो देखते हैं।
Partnership firm can be registered at any time and fill a statement in the prescribed form. Prescribed form कौन सा है? जो उनको मिला था, जो टर्म्स एंड कंडीशन वाले जो फॉर्म्स हैं वो मिलते हैं। प्रेस्क्राइब फॉर्म, एक फॉर्म मिलता है उन्हें जिसमें कि उन्हें उनके फर्म का नाम, पार्टनर्स के नाम, उनके राइट्स, ड्यूटीज एंड शेयर्स, वो सारे उस फॉर्म में लिखे रहते हैं। प्रेस्क्राइब फॉर्म, तो उसको बोला जाता है prescribe form. The form and duties sign by all the partners. जब वो प्रेस्क्राइब फॉर्म उन्हें मिलेगा तो वो सारे पार्टनर्स के सिग्नेचर होंगे कि हाँ ये इतने लोग मिलकर एक पार्टनरशिप खोल रहे हैं और इन्होंने लोग ने साइन किया है। तो वो क्या रजिस्ट्रेशन का पहला स्टेप है, एक प्रेस्क्राइब फॉर्म दिया जाएगा। उसके बाद रजिस्ट्रार को भेज दिया जाएगा। पहला तो इन्होंने रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए प्रेस्क्राइब फॉर्म लिया, फिर जब सारा कुछ फिल कर दिया, फिल करने के बाद किसको भेजेंगे, रजिस्ट्रार को भेजेंगे। जैसे कि हम लोग स्कूल में एडमिशन लेते हैं, क्या करते हैं, पहले हम लोग फॉर्म लेते हैं, अपना नाम, पता, पापा का नाम, मम्मी का नाम लिखते हैं। लिखने के बाद क्या करते हैं, हम लोग ऑफिस जाकर उसको सबमिट करते हैं। तो सिमिलरली इसमें भी होता है, जब आपको प्रेस्क्राइब फॉर्म मिलेगा आप भरिएगा, उसके बाद रजिस्ट्रार ऑफिस में जाके सबमिट करिएगा along with a prescribe fee, और कुछ फ़ी भी देनी पड़ती है, ठीक है। जब हम लोग भी एडमिशन ले जाते हैं, जब हमें फॉर्म मिल जाती है, फॉर्म के बाद हमें कुछ पेमेंट भी करनी पड़ती है, तब जाके हमारा एडमिशन सक्सेसफुल होता है। तो जब हम लोग प्रेस्क्राइब फ़ी जमा कर देंगे तो हमारा रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। किसमें होगा, पार्टनरशिप में, पार्टनरशिप फर्म में। And the statement should be contain as follow, ठीक है। कुछ स्टेटमेंट आपको दिए जाएंगे, उन सब पे आपको क्या करना पड़ेगा, चलिए आगे देखते हैं। ये जो देख रहे हैं ये स्टेटमेंट आपको दिए जाएंगे और ये सारे स्टेटमेंट आपको फिल करना है, तभी जाकर आप partnership firm, partnership firm create कर दीजिए, तब आपका एक अच्छा खासा पार्टनरशिप, रजिस्टर्ड पार्टनरशिप बन जाएगा, ठीक है। पहले क्या होगा, फर्म का नाम आप लिखिएगा, जितने भी principal and place it business, मतलब कि जो भी आपके, अ, जहाँ पे आपका बिजनेस है वो सिचुएट, आप सिचुएशन क्या बताइएगा, लोकेशन बताइएगा, ठीक है। और जो भी एड्रेस है पार्टनर्स का, हर एक पार्टनर्स के एड्रेस भी होने चाहिए, ठीक है। Date of admission of each partner, कब कौन सा पार्टनर ने एडमिशन लिया है वो होना चाहिए। फिर क्या होना चाहिए, बिजनेस फर्म का डेट ऑफ कमेंसमेंट, कि बिजनेस अब स्टार्ट कब से कर रहे हैं, ठीक है। आपका मतलब बिजनेस का स्टार्टिंग क्या है, डेट, तारीख, एंड ड्यूरेशन ऑफ फर्म, कि फर्म कब तक चलेगा। ये छह चीज़ जो है ना, एक जब प्रेस्क्राइब फॉर्म आप लीजिएगा, उसके बाद उसको फिल कीजिएगा, रजिस्ट्रार को दीजिएगा, फिर आपको प्रेस्क्राइब फ़ी कुछ जमा करना पड़ेगा, तो उसके बाद आपको ये मिलेगा, कुछ कंटेंट मिलेगा, उस कंटेंट को फिल करिएगा, फिर आपका एक रजिस्टर्ड पार्टनरशिप फर्म खुल जाएगा, ठीक है। अभी हम लोग ने क्या देखा, रजिस्टर्ड पार्टनरशिप। अब हम लोग देखेंगे कुछ कुछ पार्टनर को रजिस्टर करवाना चाहिए, करवा लेंगे कि हाँ आगे हमारे कुछ दिक्कत ना आए, उसके लिए वो रजिस्टर करवा लेंगे। अब इनको देखते हैं जो रजिस्टर्ड नहीं करवाएंगे उनके लिए क्या प्रॉब्लम्स होंगे।
जो कंसिक्वेंसेस, मतलब कि जो प्रॉब्लम्स अराइज होंगे कि आप रजिस्ट्रेशन नहीं करवाएंगे, ठीक है, ठीक है, जो प्रॉब्लम्स आएंगे कि अगर आप रजिस्ट्रेशन नहीं करवाएंगे, जाहिर सी बात है आप रजिस्ट्रेशन नहीं करवाइएगा तो आपका जो डॉक्यूमेंट है, नॉट अ डॉक्यूमेंट, जो एग्रीमेंट है वो वैलिड ही नहीं रहेगा, कोई आपके पास एविडेंस ही नहीं रहेगा। तो पार्टनर्स एक टाइम के बाद अगर कभी आपसे डिनाई कर देंगे, आप पर आपके जितने भी, अ, रूल्स आपने बनाए उसको फॉलो ना करें, तो आप कुछ कर भी नहीं पाइएगा, जस्ट बिकॉज आपके पास कोई एविडेंस नहीं है। कोर्ट भी जाइएगा कोई फ़ायदा नहीं हो क्योंकि आपके पास कोई एविडेंस नहीं है, कोर्ट एविडेंस मांगता है। ये सारे प्रॉब्लम्स जो आप देख रहे हैं, ये सारे प्रॉब्लम्स अगर रजिस्ट्रेशन नहीं होता है तो ये क्रिएट होंगे। क्या कहोगे? Partners unregistered firm can not file against the partnership firm. अगर दो पार्टनर्स हैं, दोनों के बीच में कुछ प्रॉब्लम्स हो रहे हैं या फिर उनको प्रॉफिट सही से नहीं मिल रहा है <clears throat> या फिर कुछ और इश्यूज हैं, तो अगर उनको क्लेम करना होगा तो वो पार्टनरशिप फर्म पे क्लेम नहीं कर पाएंगे, जस्ट बिकॉज वो रजिस्टर्ड ही नहीं है। कोर्ट भी वही देखता है कि अगर आपका फर्म रजिस्टर्ड है तभी वो देखेगा। आप लोग ने ओरली पार्टनरशिप, अ, बिजनेस खोल के रखा तो उस पर वो नहीं, कुछ नहीं एक्शन ले सकते हैं। तो एक्शन लेने के लिए आपको रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा। तो ये क्या होता है कि पार्टनरशिप फर्म अगर रजिस्टर्ड नहीं होती है तो ये प्रॉब्लम अराइज होंगे, ठीक है। अगर partnership firm of an unregistered person can not file against the partner, अगर रजिस्टर्ड नहीं है तो वो पार्टनर, जब जैसे कि पार्टनरशिप फर्म पे वो कोई भी केस या फिर कुछ भी शू नहीं कर सकती, तो वैसे पार्टनर्स के ऊपर भी नहीं कर सकती है। दूसरा है the unregistered firm can not file and suit against the third party. अगर तीन पार्टनर्स काम कर रहे हैं, एक पार्टनर कुछ गलत कर रहा है या फिर उनके साथ धोखा कर रहा है, तो वो तीसरे पार्टनर पर केस नहीं कर सकते, जस्ट बिकॉज उनके पास कोई एविडेंस नहीं है कि हाँ ये लोग पार्टनर थे, ठीक है। आता है last, unregistered firm can not file and case against the any partner. Simply को, किसी, कोई भी पार्टनर किसी और पार्टनर्स पर केस नहीं कर सकता है, ठीक है। तो ये सारे जो कॉन्सिक्वेंसेज है किस क्यों अराइज होगा, जस्ट बिकॉज रजिस्ट्रेशन नहीं होंगे तब। ओके, अगर रजिस्ट्रेशन होंगे तो आपके पास पूरा फुल एंड प्रूफ रहेगा कि हमने इस व्यक्ति के साथ रजिस्ट्रेशन किया है, सारे हमारे एग्रीमेंट है, तो सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगे। ये था कि जब अगर आप रजिस्ट्रेशन नहीं कराएंगे तो ये सब प्रॉब्लम्स अराइज होंगे। अब आते हैं dissolution of, dissolution of partnership. Dissolution का मतलब क्या होता है? डूबना, ठीक है, मीन्स डूबना। आपने आपका बिजनेस डूब गया, मीन्स सब खत्म कर दिए बिजनेस। सिंपली क्या बोलेंगे? खत्म करना। खत्म करना को हम लोग क्या बोलते हैं? Dissolution of partnership firm. Partnership firm को हम लोग कैसे खत्म कर सकते हैं? देखिए, पहला आएगा partnership dissolution of firm and dissolution of partnership.
Dissolution of firm and dissolution of partnership, ये दो टाइप के डिसोल्यूशन होते हैं।
थोड़ा सा कंफर्म कर रहा हूँ।
अब बताए डिसोल्यूशन और dissolution of firm, dissolution of firm क्या होता है?
अरे यार इसमें तो स्पेलिंग ही गलत है यार।
उसमें क्या होता है कि जब तीनों पार्टनर्स, जब थ्री पार्टनर्स,
ये ओनर है।
जब तीन पार्टनर्स या फिर पूरे पार्टनर जितने भी फर्म के, एग्जाम्पल देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है, डिसोल्यूशन ऑफ फर्म के, किसके फर्म के, क्या कैसे हम लोग फर्म को बंद कर सकते हैं कि अब हमें चलाना नहीं है आगे, तो फर्म का एंड पॉइंट कब होगा? जब तीनों पार्टनर, तीनों पार्टनर क्या होंगे बिजनेस के, वो डिसाइड करेंगे कि हाँ अब हम लोग क्या करना चाहिए, डिस डिसॉल्व करना चाहिए, मतलब कि ख़त्म कर, मतलब कि तीनों का एग्रीमेंट से, तीनों के एग्रीमेंट से जो काम होता है कि हाँ हम लोग चाहते हैं कि अब हम लोग फर्म को यहीं तक रखें, पार्टनरशिप ना यहीं तक रखते हैं, उसके बाद आप ख़त्म कर देते हैं, तो उसको हम लोग क्या कंसिडर करेंगे, उसको हम लोग कंसिडर करेंगे डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म, जब तीनों का एग्रीमेंट होगा। अब हम लोग का एक क्वेश्चन आया है, अगर कोई एक पार्टनर करना चाहेगा, सॉरी एक पार्टनर नहीं करना चाहेगा, दो पार्टनर करना चाहेगा, तो उसको क्या बोलेंगे, आगे जानते हैं। जब कोई एक पार्टनर का रिटा जब कोई एक पार्टनर का रिटायरमेंट होता है और दो पार्टनर चाहते हैं कि हम लोग इस बिजनेस को कंटिन्यू करेंगे, सिंपली एक पार्टनर बोलेगा कि हमको अब बिजनेस पार्टनरशिप नहीं करना है, अब हमको यहीं पर ख़त्म करना है। दो पार्टनर बोलेंगे कि हाँ हमको कंटिन्यू अपना पार्टनरशिप करना है, तो इसको क्या कंसिडर करेंगे, इसको करेंगे डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनर, मतलब कि पार्टनर ख़त्म करके बिजनेस को जा रहा है, ठीक है, मतलब पार्टनर ख़त्म कर रहा है अपना रिलेशन बिजनेस के साथ, बाकी दो पार्टनर कंटिन्यू करेंगे बिजनेस, चलेगा बिजनेस।
वही तो हम कह रहे हैं यार।
बट इधर देखा जाए डिसोल्यूशन ऑफ फर्म में क्या होता है, तीनों पार्टनर एंड कर देते हैं कि हाँ अब हमें तीनों का एग्रीमेंट होता है कि अब हमें ये पार्टनरशिप बंद करना है, ठीक है। तो ये था पूरा पार्टनरशिप। आज पूरा पार्टनरशिप्स के बारे में हम लोग कंप्लीट कर लिए हैं, ठीक है, कि पार्टनरशिप्स क्या हैं, कैसे रजिस्ट्रेशन करना चाहिए, कैसे इनका डिसोल्यूशन है। तो आज पूरा पार्टनरशिप खत्म होता है यहीं पर। कल हम लोग पढ़ेंगे stock, joint stock of company, मतलब कंपनी के बारे में जानेंगे, तो कंपनी भी फॉर्म्स ऑफ बिजनेस में आता है, ठीक है। तो हम लोग कल मिलते हैं, ओके, कल न्यू हेडिंग के साथ। Thank you.